Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता चल गया होगा कि विभाग ने वार्षिक परीक्षा के लिए डेट शीट जारी कर दी है, अर्थात आपकी वार्षिक परीक्षा सताईस मार्च से शुरू हो रही है। सेट एग्ज़ाम की तरह ही ये परीक्षा भी अवसर ऐप पर ऑनलाइन करवाई जाएगी। कुल थर्टी multiple choice question पूछे जाएंगे और सभी प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य होगा। आपके सिलेबस के अनुसार आपकी सहायता के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप इस वीडियो को देखकर एग्ज़ाम देना सीख जाएं और एग्ज़ाम में अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं lesson nine do your best में आने वाले सभी multiple choice questions. First question is doing our best work with right goodwill is called. इसमें कहा गया है कि राइट गुडविल, अच्छी शुभकामनाओं के साथ किया गया बेहतर अपना श्रेष्ठम कार्य कहलाता है। इसको क्या कहते हैं? सिल्वर रूल कहते हैं, गोल्डन रूल, आयरन रूल या नन। तो बच्चों उसको गोल्डन रूल कहते हैं, यानी कि स्वर्णिम नियम। तो ऑप्शन हमारा आएगा यहाँ पर बी। इसी तरह से एग्ज़ाम में भी आपको सबसे पहले क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है, फिर उसको समझना है और उसमें आए हुए चारों ऑप्शंस को पढ़कर समझकर उसके बाद आंसर देना है बच्चों आपको। ये सब ही मैं इस वीडियो में आपको समझा रही हूँ। मेरी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ भी आ जाए। और साथ ही मैं इसमें इंग्लिश से ट्रांसलेट करना भी सिखा रही हूँ, इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करके क्वेश्चन आंसर को अच्छी तरह से समझा रही हूँ। सेकंड क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, according to the poet to do our best every day is called. ये कहता है कवि के अनुसार हर रोज़ अपना बेस्ट करना कहलाता है। क्या कहलाता है? Wisest way, foolish way, simple way या नन। तो बच्चों इसमें से आएगा वाइजेस्ट वे, यानी कि बुद्धिमत्ता का कार्य कहलाता है। ऑप्शन है हमारा A, wisest way. Third question is he who does his best in his life can get. वो जो अपने जीवन में बेस्ट करता है यानी कि श्रेष्ठम करता है वो प्राप्त कर सकता है। क्या प्राप्त करता है वो? फेलर यानी कि असफलता, सक्सेस सफलता, या बोथ ए एंड बी दोनों ही फेलर भी और सक्सेस भी दोनों ही करता है, या नन, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा ऑप्शन आना चाहिए? हम्म, शाबाश, बी सक्सेस, यानी कि वो सफलता प्राप्त करता है।
यानी जो अपना सबसे अच्छा काम करता है, जो अपना श्रेष्ठम करता है। Option B success. Fourth question is the word and, but और आर कॉल्ड. कि ये क्या कहे जाते हैं इन शब्दों को? एंड शब्द आया है, बट आया है या और, इन वर्ड्स को, इन शब्दों को क्या कहा जाता है? हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, प्रोवर्ब्स कहते हैं, या कनेक्टिंग वर्ब्स कहते हैं, या ऑपोजिट वर्ड्स कहते हैं। पता है बच्चों आपको, इनको कनेक्टिंग वर्ड्स कहते हैं। तो ऑप्शन हमारा आएगा सी, कनेक्टिंग वर्ड्स। क्या होते हैं कनेक्टिंग वर्ड्स पता है? जो शब्दों को कनेक्ट करते हों, जो शब्दों को जोड़ते हों, दो शब्दों को या दो वाक्यों को, सेंटेंसेस को, उन्हें कनेक्टिंग वर्ड्स कहा जाता है। Fifth question is what is the result of not doing work on time? समय पर काम ना करने का परिणाम क्या होता है? तो देखिए बच्चों, जो भी अपना काम समय पर नहीं करते तो उसका क्या परिणाम होता है पता है? ऑप्शन देखिए, सक्सेस, सफलता मिलती है उनको, या नेवर सक्सीड, कभी भी सफल नहीं होते हैं, या हैप्पीली, वो खुशी मिलती है उनको, खुशी होती है, या नन, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए, हाँ क्या होना चाहिए? शाबाश, नेवर सक्सीड, हाँ वो कभी भी सफल नहीं होते हैं। तो ऑप्शन हमारा आएगा बी। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, सिक्स क्वेश्चन, इसमें पूछा है connecting words are also called. Connecting words को कहा जाता है, ये भी कहा जाता है क्या? प्रीपोजिशन, टेंस, एडवर्ब या कंजंक्शंस। तो बताइए, कनेक्टिंग वर्ड का एक और दूसरा नाम भी है, क्या कहा जाता है पता है? कंजंक्शंस। तो ऑप्शन आएगा हमारा डी। अब यहाँ आगे इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, what is the opposite of word soft? Soft word का ऑपोजिट क्या है? सॉफ्ट होता है कोमल। देखिए, टाइडी, लेजी, बोरिंग या हार्ड। तो बताइए बच्चों, सॉफ्ट चीज है उस, यानी कि कोमल। कोमल का हिंदी में बताइए क्या होता है ऑपोजिट? हाँ, कठोर, वेरी गुड। तो इंग्लिश में क्या होगा?
हार्ड। तो ऑप्शन हमारा आएगा D, hard. Eighth question is what advice does the poet give? Poet क्या सलाह देता है? ऑप्शन दे रखे हैं do work bravely, बहादुरी से काम करने का, या नोट वर्क, काम ना करने का एडवाइस देता है, या do work क्वार्डली, या कायरता से डर डर के काम करने का, या नन ऑफ द अबो, या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, पोएम में, पोएम तो पढ़ी होगी ना आपने, बताइए पोइट क्या एडवाइस देता है? हम्म, do work bravely, बहादुरी से काम करने के लिए एडवाइस देता है। तो ऑप्शन हमारा आएगा A. Ninth question is the opposite word of bright will be. Bright शब्द का ऑपोजिट क्या होगा? पूछा है इसने हार्ड, डल, सॉफ्ट या बोरिंग। तो ब्राइट का मतलब क्या होता है पता है? ब्राइट क्या होता है? यानी कि चमकीला, चमकदार, और उसका ऑपोजिट हिंदी में क्या होता है? डल होना, ठीक है, यानी कि नीरस, यानी जो बिना चमकने वाला हो। तो ऑप्शन क्या आएगा? B, dull. Tenth question is the word day pairs with. The day जो वर्ड है इसका पेयर्स जोड़ा बनाना है। जैसे कि होता है राइमिंग वर्ड्स होते हैं, जैसे, जैसे डे का मे, पे, हे, से, इस तरह से हमें राइमिंग वर्ड्स से बनने वाले जो भी पेयर्स होते हैं वो ढूँढने हैं बच्चों। तो बताओ यहाँ पर देखो, ये तो है बेस्ट, फिल, टास्क, वे। तो बताइए कौन सा है राइमिंग वर्ड बनता हो जो डे का राइमिंग वर्ड बनता हो? डे, वे, वेरी गुड। तो ऑप्शन हमारा आएगा डी, वे। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और नया चैप्टर, उसमें नए पाठ में, लेसन में आने वाले जो multiple choice questions हैं उनकी वीडियो लाने वाली हूँ। तो आप मेरे चैनल पर Online Study Hub पर वीडियोस देखते रहें और इसी तरह से पढ़ते रहें। मेरे चैनल का नाम है Online Study Hub, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों। अगर आप Online Study Hub channel को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके सिलेबस की उसमें ढेर सारे वीडियो मैंने बना रखी है। वो इसीलिए बनाई है कि आपको ट्यूशन लगाने की ज़रूरत ना पड़े। तो बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।